नमस्कार दोस्तों दोस्तों 2023 में अगर आप लोग सोच रहे हैं कि हम अपने घर पर क्या चूना पेंट उपयोग कर सकता है या फिर नहीं, क्योंकि दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, पिछले 15-20 साल पहले एक ट्रेडिशनल था कि अगर घर में पेंट करना है तो पेंट करने से पहले सबसे पहले हम अपनी दीवारों पर lime wash यानी कि चूना पेंट का उपयोग करता था आज से 15-20 साल पहले दोस्तों। लेकिन धीरे धीरे जैसे ही मार्केट में white_cement का एंट्री हुआ तो भैया चूना पेंट थोड़ा डाउन की तरफ जाने लगा, क्योंकि लोगों का डिमांड बढ़ते गया दोस्तों white_cement का, और आज भी घर पर white_cement उपयोग होता है। अब आपके मन में एक सवाल होगा कि भैया मान लीजिए 15-20 साल पहले एक ट्रेडिशनल था, लेकिन 2023 में क्या हम अपने घर पर lime wash का अप्लाई कर सकता है या फिर नहीं? यानी कि करंट इस टाइम अगर हम अपनी दीवार पर चूना पेंट का उपयोग करेंगे तो क्या-क्या हमें बेनिफिट मिलेगा, क्या-क्या नुकसान मिलेगा दोस्तों, नुकसान। और अगर white_cement करेंगे तो उसका क्या बेनिफिट है और क्या नुकसान है, दोनों के बीच में डिफरेंट आखिर कहाँ है, किसका कितना कॉस्ट है, कौन मतलब किसका कितना लाइव है दोस्तों। तो शुरुआत करेंगे चूना पेंट से। जैसे कि हमने पहले बताया कि चूना पेंट पिछले कई सालों से एक ट्रेडिशनल था, लेकिन आज भी दोस्तों अगर आप अपने घर पर चूना पेंट का उपयोग करेंगे तो आपका जो घर है, एक तो बिल्कुल भी चूना एंटीबैक्टीरियल होता है, मतलब हमारा जो घर है उसमें कोई दूषित पदार्थ नहीं रहेगा। चूना दोस्तों जैसे कि कीटाणु को वॉश करने के लिए लोग केमिकल का उपयोग करता है, चूना पेंट का उपयोग होने के बाद चूने में एक ऐसी क्षमता होता है दोस्तों जो हर एक पर्यावरण को भी दोस्तों क्लीन रखने का काम करता है चूना पेंट। अब आपके दिमाग पर होगा क्या चूना पेंट उपयोग करने के बाद क्या हम लोग पेंट कर सकता है कि नहीं। जी हाँ दोस्तों, अगर जो चूना पेंट होता है ना दोस्तों, अगर आप चाहे तो आपके घर का जो टेरिस है यानी कि जो छत है, छत पर भी आप लोग चूना पेंट का उपयोग कर सकता है। आपका मन में एक सवाल होगा कि घर का छत में अगर हम लोग चूना पेंट का उपयोग करेंगे तो वो रुकेगा नहीं, बिल्कुल उखड़ के चला जाएगा। ये जो गलतफहमी है बिल्कुल भी दूर करिए दोस्त, क्योंकि यकीन मानिए अगर आपकी छत पर आप लोग चूना पेंट का उपयोग करेंगे तो एक जो है आपका छत 1.5 से 2 साल भले ही लाइव है, लेकिन चूना पेंट आप अपने घर पर टेरिस पर खास करके आप खुद अप्लाई कर सकता है, किसी भी पेंटर को बुलाने का जरूरत नहीं। यहाँ तक कि झाड़ू से भी आप अगर सफेदी कर लेंगे आपका टेरिस पर तो आपका जो गर्मी की मौसम पर आपका जो घर है, घर में दोस्तों बहुत ठंड होके रहेगा, यानी कि 8 से 10 डिग्री तक आपका टेम्परेचर घटा देगा चूना पेंट का उपयोग करने से। सिर्फ चूना नहीं दोस्तों, किसी भी सफेद पेंट अगर टेरिस में आप लोग अप्लाई कर देंगे या फिर बा-, बाहरी आउटर वॉल पर अप्लाई कर देंगे तो अंदर में थोड़ा कूलिंग रहेगा।
तो जैसे बता दिया डेढ़ से दो साल लाइव है, लेकिन चूना पेंट में आपको दोस्तों मिलाना होगा क्या, डीडीएल का फेविकॉल। डीडीएल का फेविकॉल मिलाने से पकड़ में आ जाता है दोस्त। आप चाहे तो झाड़ू से भी, जैसे बाल्टी में मिक्सिंग किया उसको गिरा दिया और झाड़ू से ऐसे मार दिया दोस्तों, जैसे सीमेंट का घोल मारा जाता है स्लैब पर वैसे, या फिर आप लोग ब्रश से चाहे तो दो कोट आराम से कर सकता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। बस स्लैब को अच्छे से क्लीन कर लेना, झाड़ू से सफाई करने के बाद अप्लाई कर दो। और जैसे कि अंदर की दीवारों पर अगर आप लोग अप्लाई करेंगे तो दोस्तों आपको फायदा यही होगा कि भैया एक तो आपका दीवार सफेद होगा। अगर आप चाहता है कि हमें इमल्शन पेंट नहीं करना है तो सिर्फ हमें सफेद रखना है, तो उस सिचुएशन पर आपको करना है चूना पेंट। तो दोस्त चूना पेंट को डीडीएल का फेविकॉल जरूर मिलाना, नहीं तो हाथ ऐसे रगड़ने से आ जाता है दोस्तों। अपने पिछले कई साल पहले दोस्तों चूना पेंट का एड भी होता था, लेकिन white_cement की केस में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। white_cement अगर आप लोग क्यूरिंग करके प्रॉपर तरीका से अप्लाई कर देंगे तो आप तो आपका ना हाथों में आएगा और ना दोस्तों उखड़ने का चांसेस रहेगा। अब आपके मन में एक सवाल आएंगे कि भैया चूना पेंट का कॉस्ट कितना होगा और white_cement का कॉस्ट कितना होगा। दोनों के बीच में अगर डिफरेंट करें तो white_cement का कॉस्टली थोड़ा कॉस्टली होता है चूना पेंट से, क्योंकि white_cement में पॉलीमर होता है जहां की चूना पेंट नहीं होता है। white_cement का पकड़ भी ज़्यादा अच्छा होता है, यहाँ तक कि white_cement अप्लाई करने के बाद प्राइमर लगाने के बाद आप पेंट कर सकता है। white_cement का लाइफ दोस्तों तीन से चार साल है, लेकिन और भी आगे जाके रहेगा। यहाँ तक कि अगर आपकी बड़े घर है और आप चाहता है कि भैया तीन से चार साल दो साल हमें पेंट नहीं करना है और सफ़ेदी बना के रखना है, तो उस केस पर आप लोग चूना पेंट का उपयोग कर सकते हैं दोस्तों, चूना white_cement का उपयोग कर सकते हैं दोस्तों। white_cement का एमआरपी अगर बात करें, किसी भी white_cement की जो बैग है उसका चालीस किलो की बैग दोस्तों लगभग आपको अप्रोक्स आठ सौ नौ सौ रुपये में आराम से मिल जाएगा और चालीस किलो में आपका साढ़े छः सौ स्क्वायर फीट वाल दीवार कवर देगा दोस्तों। तो मैंने शुरुआत जैसे आपको बताया था कि दोनों में इसमें डिफरेंस क्या है, डिफरेंस बात यही है, दोनों ही सफेदी करने के लिए उपयोग होता है हमारे दीवार पर। चूना पेंट करने से आपको ना एंटीबैक्टीरियल मतलब सब कुछ एंटी रहेगा आपकी दीवारों पर, मतलब जैसे कि हमारा घर का पर्यावरण जो है वो बिल्कुल दोस्तों अच्छा रहेगा चूना पेंट को अप्लाई करने से। चूना पेंट बिल्कुल भी कीटाणुनाशक होता है दोस्तों, उसमें कुछ भी अटैक नहीं होता है। उसका जो एयर कूलर है वो उसका फंक्शन भी अच्छा रहेगा आपके घर के लिए और आपकी सेहत के लिए। और white_cement जैसे मैंने बताया दोस्तों आराम से सफ़ेदी का काम करेगा और ऊपर से थोड़ा लाइफ ज़्यादा है, लेकिन थोड़ा कॉस्टली होता है दोस्तों चूना पेंट। तो दोस्तों आज इस वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं है, इतना ही। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।